हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत एक इंपॉर्टेंट बीमारी के बारे में। इस बीमारी का नाम है, इस डिजीज़ का नाम है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस यानी कि HPV Infection. दोस्तों, HPV Infection की वजह से हम देखते हैं कि लोगों में वॉट्स बन जाते हैं। जब स्किन पर वॉट्स बन जाते हैं, जिनको हम कॉमन वॉट्स या प्लांटर वॉट्स बनते बोलते हैं, और जब जेनाइटल एरियाज में वॉट्स बन जाते हैं तो उनको हम बोलते हैं Genital Warts. तो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फेक्शन है आज के समय में। आजकल हम देख रहे हैं कि हमारे देश में, समाज में ये जो बीमारी है HPV Infection बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। ये एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है जो ज़्यादातर सेक्स करने की वजह से, जैसे कि anal sex, vaginal sex, oral sex की वजह से फैलता है। इसलिए दोस्तों, आज हम आपको HPV Infection से होने वाले Genital Warts और भी कुछ जो पूरी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये कैसे फैलता है, इसके क्या लक्षण हैं, इसका इलाज कैसे करना चाहिए, कौन सी वैक्सीन कारगर है, सारी बातें आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। फ्रेंड्स, HPV Infection यानी कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस इन्फेक्शन के बहुत सारे सब टाइप्स हैं, लगभग 100, 150, 180 के आसपास। यानी किसी व्यक्ति को अगर HPV Infection है तो हमें पहले ये जांच करके देखना पड़ता है कि कौन सा इन्फेक्शन है, क्योंकि कुछ HPV Infection थोड़े ज़्यादा डेंजरस होते हैं, जैसे कि 16 एंड 18। HPV के जो सब टाइप्स हैं 16 एंड 18 यानी कि 16 एंड 18, वो आगे जाके उनसे सर्वाइकल कैंसर बनने की संभावना रहती है। और HPV Infection जो 9 एंड 11 सब टाइप्स है, 9 और 11, उनसे आगे जाके आपको अगर वॉट्स यानी कि Genital Warts बनने की संभावना रहती है। तो अगर आपको HPV Infection 9 और 11 है तो समझिए आपको Genital Warts हो सकते हैं। अगर आपको HPV Infection 16 और 18 है तो आपको ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि आगे जाके इसमें सर्वाइकल कैंसर बनने की संभावना रहती है। तो दोस्तों, आगे हम आपको बताएंगे इसके रिस्क फैक्टर्स कैसे कैसे जल्दी फैलता है। HPV Infection फैलता कैसा है, how does it spread. इसके फैलने के सबसे जो मेन तरीका है वो है सेक्स होना उस इंसान के साथ जिसे पहले से इन्फेक्शन है, वजाइनल सेक्स से, ओरल सेक्स से, एनल सेक्स से। Skin to skin direct contact होना, जेनाइटल और स्किन का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होना। अगर आपके स्किन पर कोई कट है, एब्रेजन है, कोई टेयर है, तो वायरस आसानी से आपके शरीर में घुस सकता है। तो फैलने के ये माध्यम है। और रिस्क फैक्टर क्या है कि इसको ज़्यादा होने के चांसेस है जिनके नंबर ऑफ सेक्सुअल पार्टनर्स ज़्यादा है। अगर आपका जो पार्टनर है उसके भी बहुत सारे सेक्सुअल पार्टनर्स हैं तो ये फैलने के चांस ज़्यादा है। अगर आपकी एज 20 प्लस है, 25 प्लस है, यू आर सेक्सुअली एक्टिव, तो ये फैलने के चांसेस ज़्यादा है। अगर आपका इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिकारक क्षमता अगर आपकी कम है, मानो आपको खून की कमी है, आपको HIV Infection है, आपके अंदर जॉन्डिस है या आपके अंदर कोई और बीमारी है, डायबिटीज़ वगैरह, तो आपके अंदर इन्फेक्शन आने के चांसेस ज़्यादा है। या अगर आपकी स्किन डैमेज है तो इन्फेक्शन फैलने का चांसेस ज़्यादा होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लोगों के मन में आता है कि डॉक्टर साहब, मुझको अगर HPV Infection अभी हो गया है तो क्या ये लाइफ लॉन्ग रहेगा, ये वायरस हमेशा मेरे शरीर में रहेगा? तो इसका जवाब बहुत ही गुड न्यूज़ है दोस्तों, नहीं रहेगा।
नाइन में से दस में से नौ लोगों में ये अपना आप हमारा शरीर इस इन्फेक्शन को एलिमिनेट कर देता है, यानी कि 90 परसेंट ऑफ the times हमारा बॉडी इस इन्फेक्शन को अपने शरीर में से निकाल देता है। सिर्फ 10 परसेंट लोगों में ये इन्फेक्शन रहता है और उनके अंदर आगे जाके हम देखते हैं Genital Warts या आगे जाके सर्वाइकल कैंसर या ओरल कैंसर या एनोरेक्टल कैंसर बनने के चांसेस रहते हैं। तो 90 परसेंट चांस ये है कि आपके शरीर में से ये इन्फेक्शन अपने आप आपका बॉडी 24 महीने के अंदर निकाल देगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस इन्फेक्शन से हम बच कैसे सकते हैं। तो दोस्तों, prevention is better than cure, ये जो बात है इस बीमारी में बहुत ज़रूरी लागू होती है, क्योंकि अगर HPV Infection आपके शरीर में आ गया तो हमने बताया कि 10% चांस है कि वो इन्फेक्शन आपके अंदर रह जाएगा और बॉडी उसको निकाल नहीं पाएगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कि आप मोनोगैमस रहना ज़रूरी है, यानी कि आपका जो सेक्सुअल पार्टनर है वो एक ही हो और वो भी आपके प्रति वफादार हो, तो आपको HPV Infection होने के चांसेस ना के बराबर होंगे। दूसरा पॉइंट है बैरियर मेथड यूज़ करना है, कॉन्डम वगैरह यूज़ करना जब भी आप सेक्सुअल एक्टिव होते हैं किसी के साथ, तो उससे चांसेस 100% कम तो नहीं होंगे पर काफ़ी चांसेस कम, इन्फेक्शन होने के चांसेस कम हो जाते हैं। और थर्ड पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है वैक्सीनेशन। आजकल वैक्सीन्स चल रही हैं जो आपको अगर आपने समय रहते लगवा लिया तो आगे जाके जो खतरनाक वेरिएंट्स हैं HPV Infection के, जैसे कि HPV 9, 11 जिनसे वॉट्स बनते हैं उससे आप बच सकते हो, 16 और 18 जिनसे सर्वाइकल कैंसर होता है, वो अगर वैक्सीन पहले आप लगा ले तो इन जो वेरिएंट्स हैं, जो हार्मफुल वेरिएंट्स हैं, जो खतरनाक HPV Infection है, उनसे आप बच सकते हो। तो दोस्तों, prevention is better than cure. आपको कैसे पता चलेगा कि आपको HPV Infection है, सिम्टम क्या होंगे? दोस्तों, हैरान करने वाली बात है कि इस बीमारी का सिर्फ एक ही सिम्टम है जो कि हमें बाहर से देखने मिलता है, वो है कि वॉट्स, Genital Warts। अगर आपको आपके पेनिस पे, वल्वल एरिया में, एनल एरिया में वॉट है तो चांसेस ये है कि वो Genital Wart है और आपको HPV Infection है। बस ये एक ही लक्षण दिखाता है, बाकी 90% लोगों में कोई लक्षण देखने नहीं मिलेगा। उस व्यक्ति को पता भी नहीं चलेगा कि उसको HPV Infection है। उसको ना कोई फीवर होगी, ना कोई बुखार होगा, कोई ऐसा लक्षण नहीं होगा जिससे वो संदेह करे या कोई टेस्ट कराए देखने के लिए कि उसको HPV Infection है। इसलिए भी ये इन्फेक्शन साइलेंट कैरियर के रूप में रहता है लोगों में और इसलिए इसको फैलने से रोकना थोड़ा मुश्किल है। रिस्क ऑफ ट्रांसमिशन ज़्यादा है क्योंकि लोगों को खुद ही नहीं पता कि उसके अंदर इन्फेक्शन है। तो इसका दोस्तों सिम्टम सिर्फ एकमात्र है, वो है Genital Warts। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ट्रीटमेंट। दोस्तों, अगर आपको Genital Warts बन गए हैं आपके पेनिस पे, वल्वल एरिया में, एनल एरिया में, तो इसका बहुत आजकल ट्रीटमेंट अच्छा चल रहा है। एक लोकल एप्लीकेशन के लिए क्रीम आती है, इमीक्वेड क्रीम, जो कि आपके बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करके इन वॉट्स को ख़त्म करती है। सेकेंड जो और भी उपाय है, जैसे कि लेज़र थेरेपी, नाइट्रोजन से उसको फ्रीज करना, सर्जिकल थेरेपी, ये बहुत सारे ऑप्शंस आजकल अवेलेबल हैं जिनसे हम आपके Genital Warts को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको HPV Infection 16 और 18 हो गया है, जिनसे कि आगे कैंसर बनने के संभावना है, तो डॉक्टर्स क्या करेंगे, आपका पैप स्मेयर लेते हैं, जो लेडीज़ लोगों में उनका पैप स्मेयर लेते हैं और उसके अंदर देखते हैं सेल्स की क्या परिस्थिति है, उस हिसाब से रेगुलरली पैप स्मेयर लेते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे कि आपको सर्वाइकल कैंसर होने के रिस्क फैक्टर्स कितना है, उस हिसाब से आपको आगे ट्रीटमेंट दिया जाएगा। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अभी वैक्सीनेशन। वैक्सीन्स आजकल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रमोट कर रही है और वैक्सीन लेने की सही उम्र वो है जब आप सेक्सुअली एक्टिव होने से पहले लगवा ले, यानी कि आपकी 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 साल की उम्र हो, 9, 11, 12, 13 यानी 16, 17 होने से पहले, before you become sexually active, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस वैक्सीन को प्रमोट कर रही है। आप ये वैक्सीन लगवा लेना चाहिए। आपके घर पे आपकी बेटी हो, बेटा हो, इसके बारे में आप आपके गायनेकोलॉजिस्ट है या कोई फिजिशियन से जाकर मिलिए, उनसे डिस्कस कीजिए कि हम वैक्सीन ले सकते हैं क्या। वैक्सीन का ये फ़ायदा है, जो कि गार्डासिल नाम की वैक्सीन है, ये आपको चार हार्मफुल वेरिएंट्स जो हैं, वेरिएंट 9, 11 जिससे वॉट्स बनते हैं, वेरिएंट 16, 18 जिनसे आगे सर्वाइकल कैंसर होने की संभावना है, उनसे ये गार्डासिल वैक्सीन रिसर्च में देखा गया है कि लगभग 100% आपको सुरक्षा प्रदान करती है। एक इंपॉर्टेंट सवाल और लोगों में उठता है कि डॉक्टर साहब मुझको HPV Infection हो गया है अभी, तो मैं क्या वैक्सीन ले सकता हूँ? उसका आंसर है जी हाँ, आप ले सकते हैं, क्योंकि आपको कोई एक वेरिएंट हुआ होगा, मानो आपको वेरिएंट 9 हुआ है एचपीवी का, तो अगर आप वैक्सीन लगवा लेंगे तो जो वेरिएंट 11 है, 16 है, 18 है, इनसे आप बच पाएंगे आगे जाके। इसलिए जिन लोगों का HPV Infection हो चुका है वो भी इस वैक्सीन को ले सकते हैं। आप आपके डॉक्टर से मिलकर संपर्क कर लेना। दूसरा, एक दो वैक्सीन निकले जैसे कि हमने बताया, एक तो गार्डासिल वैक्सीन है जो मर्क कंपनी ने बनाया है, दूसरा वैक्सीन है सर्वारिक्स, सर्वारिक्स वैक्सीन जो कि जीएसके कंपनी का है। तो दोस्तों वैक्सीन लेने के बहुत फ़ायदे हैं, आप इसके बारे में ज़रूर सोचिए। तो दोस्तों आज हमने आपको Genital Warts यानी कि HPV Infection, human papilloma virus से होने वाला इन्फेक्शन के बारे में सारी जानकारी दी है। आशा करते हैं वीडियो आपके उपयोगी होगा। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर हैं कृपया सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियोस हम आपको और ला कर दे सकें। अगर आप किसी पॉइंट पे, विषय पर मुझसे Consultation लेना चाहते हैं तो ये paid consultation है। आप स्क्रीन पर नंबर देख रहे हैं, उस पर आप मुझको WhatsApp कॉल करके, मैसेज करके आपका अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। दोस्तों आप अपना और अपने परिवार का खूब ध्यान रखेंगे। मैं Dr Yogendra मिलता हूं आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।